आज इस वीडियो में अमनों देखेंगे इंडेल्स सुत्र को प्रूब करेंगे तो देखें इंडेल्स सुत्र होता क्या 1 by V minus 1 by U बराबर 1 by A अगर आपको कोई पूछे कि इंडेल्स सुत्र क्या होता है तो देखें किसी इंडेल्स में उसके वस्तु की दूरी प्रति बिम्ब की दूरी और फोकस दूरी के बीच एक संबंद बताया जाता है जिसे नेल्स सुत्र कहते हैं ठीक है तो ये वीडियो आपका VVI question में बहुत ही important होता है बहुत बार exam में आया है तो अगर आप इस बार class strength का exam देने बाले हैं इस वीडियो को भीनकुल भी मिशना करें तो देखिए हमें प्रूब करना क्या 1 by V minus 1 by U बराबर 1 by F तो सबसे पहले देखिए हम क्या करें एक lens नेते हैं उत्तर lens है हमारा ये क्या उत्तर lens तो देखिए एक lens है हमारा जिसका O हो गया प्रकास केंद्र 2 और फिर 2 F2 ठीक है अब देखिए हम जो है न एक वस्तुन ही है AB उचाई का एक वस्तुन ही है तो इससे प्रकास की किरन चनते हुए हमारे फोकस से गुजरेगी F2 से और दूसरी किरन जो है वो हमारे प्रकास केंदे से गुजरेगी तो दोनों यहां पर मिनने के बाद A-B- का प्रकास केंद्र अब हम लोग देखेंगे इस उत्तन डेंस में यानि सबका नाम करन कर देते हैं सबका नाम दिख देए O देखेंगे हमारे क्या है OF रकास केंद्र OB वस्तु की दूरी जिसे हम लोग U से करते हैं सुचित OB डाइस प्रतिभीम दूरी OB डाइस प्रतिभीम दूरी और OF2 फोकस दूरी जिसे हम लोग F से सुचित करते हैं ठीक है तो इसके बाद देखिए हम लोग देखेंगे यहाँ पर देखिए ABO अगर किसी भी तिर्भूज में देखी अगर किसी भी तिर्भूज का 2 या 3 कौन आपस में बराबर हो अगर 2 कौन भी आपस में बराबर होते हैं तो वो तिर्भूज समरूप होता है तो देखिए तिर्भूज ABO और तिर्भूज A-B-O- में B 90 डिगरी है और B-B 90 डिगरी है तो इसका एक कौन यह बराबर हो जाएगा और दूसरा देखिए 8 OB A-O B- यह हमारा दोनों क्या सम्मुक जाने यानी सिर्था भिमुक कोने तो यह आपस में बराबर होते हैं ABO और A-BO सम्मुख है तो क्यूं देखिए ABO और A-B-O यह सम्मुक को kleiner था सम कौन से बराबर और ये दोनों आमने सामने का कौन जो होता है जिसका इस तरह से मुह आपस में मिला हुआ हो तो वो आपस में बराबर होता है सम मुह कौन के कारण तो आप देखिए अगर दो कौन बराबर होगा तो तीसरा भी बराबर होगा बट हम दो इसे काम चला देगे अगर दो तिरबुज समरूप होता है तो उसका क्या होता है उसको आधार और ये जो होता है दोनों तिर्भुज के संगत बुजा को हमनों बराबर कर देते हैं तो देखिए A B बटे A ड़स B ड़स equal to यानि इधर एक तरफ हम देंगे वस्तु क्यों चाहिए दूसरी तरफ प्रतिविम क्यों चाहिए और फिर देंगे O B और O B ड़स तो देखिए A B बटे A ड़स B ड़स बराबर O B बटे O B ड़स तो यह होगे हमारा समीकरन फरस्ट अब हम लोग चैनेंगे समीकरन देखिए आगे में करेंगे आगे अब हम लोग देखते हैं इसी तिर्भुज में यहाँ आपने एक नाम दे दिया C यहाँ पर देखिए एक तिर्भुज C O F 2 ठीक है या O C F 2 और फिर इदर देखिए A ड़स B ड़स F 2 इसमें देखिए यह बाद हमारा 90 डिग्री है ठीक है और यह दोनों सम्मुक कोन है तो यह दोनों वियापस में क्या हो जाएगा बराबर हो जाएगा तो इस बार देखिए हम लोग नेते हैं देखिए तिर्भुज O C F 2 O C F 2 समरूप A ड़स F 2 यानि A ड़स B ड़स F 2 ठीक है A ड़स B ड़स F 2 तो आप देखिए दोनों का संगत बुजा को बराबर कर देगे C O बटे इसकी उचाए हो जाएगा B ड़स A ड़स ठीक है C O बटे A ड़स B ड़स बराबर O F 2 ठीक है देखिए O F 2 बटे B 1 F 2 B 1 F 2 ठीक है अब देखिए यहाँ पर फिगर में देखिए C O A B C O और A B बराबर है फिगर में दिख रहा ठीक है C O और A B बराबर है तो निख दिए C O बराबर A B चित्र से हैं तो अब देखिए जहाँ पर C O था वहाँ पर A B निख दिए हैं अब देखिए यह होगे हमारा समिकरन सकेंड अब देखिए आपको दिखाते हैं यहाँ पर देखिएगा हमा जो समिकरन फर्ष्ट था A B बटे A डाइस B डाइस बराबर O B बटे O B डाइस और इधर देखिए A B बटे A डाइस B डाइस बराबर O F2 बराबर B1 F2 अगर दोनों समिकरन का left hand side बराबर है तो right hand side भी बराबर होगा जिसे मान देजे देखिए अगर हम लोग A बराबर B दिखते हैं और C बराबर B दिखते हैं तो हमारा A बराबर C भी बराबर होगा ठीक है तो इसी तरा हम लोग दिख देएगे A B बटे A डाइस B डाइस बराबर सौरी कहां गया यहाँ पर देखिए O B बटे O B डाइस बराबर O F2 बटे B1 F2 के जगार देखिए आपको पता है कि नेल्स में सभी दूरी को प्रकास के अंदर से मापते हैं तो देखिए यह O ठीक है यह भी O ठीक है बट यह भी ठीक है लेकिन नीचे देखिए B1 F2 था नीचे क्या B1 F2 यानि देखिए B1 F2 कहा है हमारा B1 F2 तो इसको हमको O से मापना है तो देखिए O B डाइस O B डाइस टोटल में हम इसको हटा देगे तो यह बच जाएगा ना O B डाइस माइनस O F2 तो यहाँ पर हम दोग देखिए O B डाइस माइनस O F2 अब देखिए O B था अमारा वस्तु की दूरी U O B डाइस प्रतिविम की दूरी B O F2 फोकस दूरी F O B डाइस प्रतिविम की दूरी B और O F2 फोकस दूरी F अब हम दोग देखिए देखिए देखिएंगे चिन परिपार्टी से तो चिन परिपाटी में देखिए आपको चिन परिपाटी में रेंस के बाई और सभी रिनात्मक यानि निगेटिव और दाई और सभी पोजेटिव यानि पनदस्तो देखिए सिर्फ हमारा वस्तु का दूरी जो है वो माईनस में हो जाएगा यानि माईनस U बटे B बराबर F बटे B माईनस F अब हम लोग कर देंगे क्या Cross Multiplication माईनस U इंटो B माईनस U B माईनस इंटो माईनस प्लस U F बराबर B F, ठीक है अब देखिए हमें ऊपर में एक डाना है हमें प्रूब करना है 1 बटे F बराबर 1 बटे B-1 बटे U हमें ऊपर में एक डाना है सभी के ऊपर में एक डाना है और नीचे एक बार B डाना है एक बार U और एक बार F तो हम क्या करेंगे दोनों तरफ U, B, F से भाग देने पर क्योंकि हमारा mathematics में यह rule है कि हम दोनों तरफ एक ही number से जोड़ सकते हैं घटा सकते हैं, गुना कर सकते हैं भाग कर सकते हैं, square नहीं कर सकते हैं जोर घटा गुना भागा कर सकते हैं बट दोनों तरफ क्योंगी देखिए ये दोनों तो फिर कट जाएगा तो एक ही होगा तो एक से तो हम गुना बागा करी सकते हैं तो अब दोनों सम में क्या किया है U, V, F से भाग कर दिये तो देखिए U, V, कट गया तो बचा उपर माइनस 1 बटे F U, F कट गया तो बचा B V, F कट गया तो बचा हमारा U यानि माइनस 1 बटे F पंदस 1 बटे B बराबर 1 बटे U अब देखिए 1 बटे F को राइट साइड में यानि इसको समाझ निजिए कर दिया है ठीक है बराबर 1 बटे B ये इधर चला गया माइनस 1 बटे U अब फिर इसको दिया है इसको इधर दिया है यानि यहाँ पर देखिए 1 बटे F यानि ये हमारा 1 बटे B है न माइनस 1 बटे U को राइट साइड की है और माइनस 1 बटे F को राइट साइड की है बराबर 1 बटे B माइनस 1 बटे U तो देखिए हमें यही प्रूब करना था नेल्स फॉर्मून्डा तो आज हमने नेल्स फॉर्मून्डा को प्रूब कर दिया ठीक है तो अगर वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को एक डाई कवस्ति करें और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद जैन